आयोधिया मामले पर सुप्रीम कोड के फैसले को देखते हुए लोगों से शांती और सौगर्द कायम रखने की अपील की जा लेगी है पुलिस द्वारा विशेश अभ्यान भी चलाया जा रखा गए इसी कड़ी में शुकरवार को इंदोर रेल्वेस टेशन पर जी आरपी द्वारा विशेश सर्चिंग अभ्यान चलाया गया पुलिस के अनुसार फैसले के बाद शहर की शांती रवस्ता को किसी प्रकार का खत्रा ना हो इसके लिए सतरकता बरती जा रगी है संदिक दिव्यक्तियों पर कड़ी नज़र रखी भी जा रही है शुकरवार सुब़ जी आरपी द्वारा इंदोर रेल्वेस टेशन पर विशेश सर्चिंग अभ्यान चलाया गया इसके तहर ट्रेनों की सर्चिंग के साथ ही संदिक दिव्यक्तियों की चेकिन की गई इस्टेशन परिसर में भी सर्चिंग की गई शी आरपी अधिकारियों के अनुसार आयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट का फैसरा आने के बाद भी यह सतरकता अभियान चारी रहेगा अधिक पुलिस दोनों के द्वारा जॉइंट लग्मार्श निकाला गया था और सेचिंग की कारवाही की जा रही है जिसका मुख्य उद्देश जनता और पुलिस में विश्वात प्रशित करना है आने वाले सेवहारों को एवां जो कानुन दोस्ता की सुप्न ना हो इसको ठिस्तिगट रखते हुए पुलिस के द्वारा ये फ्लैग मार्श की कारवाही की गई है जिसमें जनता को देखता है जनता को ये लगता है कि निश्वात प्रशित आपके साथ खड़ी हुए और इसी तरतम में हम लोग के द्वारा उन बुंडे वजमासों के विजट भी कारवाही की जा रही है जिन्होंने इसके फूर में रेलवे ओफेंस लिया हुआ है जिनसे दो से अधिक अपराज है उन्हें भी कुसी नंदात्मा को उनके विजट कारवाही की जानी है